Hey guys welcome back to my channel. आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही soft moist and fluffy cake की Chocolate Cake की रेसिपी है, जिसे मैं whole wheat and brown sugar से बनाऊँगी। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। यहाँ पे मैं एक कप आटा ले रही हूँ, आटा वही जिससे रोटी बनाती हूँ, और अनस्वीटेंड कोको पाउडर ले रही हूँ, साथ ही baking पाउडर, baking soda और जस्ट एक पिंच यहाँ पे नमक डाल लेंगे। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मैं एक बार छान लेती हूँ। केक में बहुत ज़रूरी होता है ये प्रोसेस के ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छानना। जो बचे हुए हैं उसे भी मैं चम्मच की मदद से छान लेती हूँ। अब एक बार हल्के हाथ से सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं मिक्स कर लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं ब्राउन शुगर ले रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे गुड़ का पाउडर या वाइट शुगर, जो भी शुगर खाते हैं वो ले सकते हैं। और मैं फिर से इसे मिक्स कर ले रही हूँ। साथ ही यहाँ पे मैं एक अंडा डाल रही हूँ और ऑयल डाल रही हूँ। इस जगह पे आप मेल्टेड बटर ले सकते हैं। और दही, दही को मैं मिक्स करके ऐड कर रही हूँ। और हल्का गर्म पानी, यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आधा कप गर्म पानी, मतलब हल्का गर्म पानी ले रही हूँ, गुनगुना पानी ले रही हूँ और लगातार मिक्स करती जाऊँगी। तो पानी जो है उसे एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालेंगे जितना ज़रूरत है। कभी-कभी आटा पतला होता है, कभी-कभी थोड़ा मोटा होता है, तो उसकी वजह से पानी की मात्रा थोड़ा कम और ज़्यादा हो जाएगा। तो लेकिन जब भी जाने डालेंगे इसमें हल्का गर्म पानी डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए डालने के बाद थोड़ा पानी बच जाएगा, मतलब आधा कप से दो तीन चम्मच कम लगेगा, दो चम्मच ये बच गया है पानी। तो कोई बात नहीं, बट ये अपनी जो बैटर है वो काफ़ी बढ़िया रेडी हो गई है। इसी जगह पे मैं एसेंस डाल रही हूँ, इसे भी लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेती हूँ। तो अब जो ये बैटर है ये बेक होने के लिए एकदम रेडी है। और मैं केक टीन को पहले से ग्रीस करके रखी हूँ ऑयल से, आप चाहे तो बटर पेपर डालकर भी रेडी कर सकते हैं। इसके अंदर बैटर डालेंगे। और दूसरी जो ज़रूरी है केक बनाने के लिए वो टैप करना, जो मैं वीडियो में कर रही हूँ, बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे मैं गैस पे बना रही हूँ तो प्री हीट करने के लिए रखी हूँ एक बर्तन को जिसमें सिर्फ स्टैंड है। प्री हीट मैंने लो मीडियम फ्लेम पे रखा है पाँच मिनट के लिए। अब केक को डाल के वापस से ढक कर मैं इसे लो मीडियम फ्लेम पर बेक कर लेती हूँ। और अब देख लीजिए कितना बढ़िया केक रेडी हो गया है। क्या क्या इसको पहले मैं चेक कर लेती हूँ ये अच्छे से बेक हुआ है कि नहीं। तो टूथपिक डाल के मैं देख रही हूँ ये ड्राई है, मतलब बेक हो गया अच्छे से। और केक जो है वो टीन के वॉल से अलग हो गया। तो बहुत ही बढ़िया केक रेडी हो गया। और अब मैं गैस ऑफ कर रही हूँ और इसे एक कॉटन क्लॉथ से मैं ढक दूँगी। ये अभी बहुत गर्म है, जब तक ठंडा ना हो तब तक ढक के रखेंगे। ढकने से क्या केक और भी मॉइस्ट हो जाता है और भी सॉफ्ट हो जाता है। आप ये टिप ज़रूर फॉलो कीजिए, आपको पता चलेगा ये केक कितना बढ़िया बन रहा है। अब ये इसे मैं एक प्लेट में निकाल ली हूँ और अब मैं सभी तरफ़ से इस केक को दिखाती हूँ कि ये देखने में ही सुंदर है या बेक भी बहुत बढ़िया हुआ है और इसकी टेस्ट भी बहुत बढ़िया है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। और मैं कट करके भी अंदर का जो टेक्सचर है वो भी दिखाती हूँ। तो ये आपको वीडियो देख के पता चल रहा होगा कि ये कितना बढ़िया है। तो होप आपको ये रेसिपी भी पसंद आई होगी। मैं ऑलरेडी बहुत सारे केक की रेसिपी अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। होप आपको पसंद आएगी।